सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वोडाफोन के एक लेटेस्ट एपीएन सेटिंग के बारे में। दोस्तों अगर आपके पास वोडाफोन का सिम कार्ड है या फिर आइडिया का सिम कार्ड है, आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दे रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं जो सेटिंग बताने वाला हूँ उसका यूज करने के बाद आप अपने इंटरनेट की स्पीड को 100% तक इंक्रीज कर सकते हैं। एंड दोस्तों साथ ही साथ अगर आप कोई भी ऑनलाइन गेम खेलते हैं तो वहाँ पर आपको पिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। तो दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले चले जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile data का जो ऑप्शन दिखेगा वहाँ पर क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों नीचे आएंगे तो वहाँ पर आपको एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन दिखेगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका डिफ़ॉल्ट एपीएन सेट होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है एक न्यू एपीएन को क्रिएट करने के लिए। दोस्तों यहाँ से आपको वीडियो को एकदम ध्यान से देखना है, क्योंकि मैं जो भी डिटेल्स आपको बताऊंगा सभी डिटेल्स को same to same fill up करना है, तभी वाला एपीएन आपके फ़ोन में वर्क करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर लेना है वोडाफोन, यहाँ पे आपको वोडाफोन लिखना है। देन आपको स्पेस ला के यहाँ पे आपको लिखना है फोर जी, देन यहाँ पे छोड़ देना है। एपीएन में आपको यहाँ पे आ जाना है, यहाँ पे आपको लिखना है वी आई एंड यहाँ पे आपको लिखना है स्पीड एंड यहाँ पे आपको लिख लेना है बूस्ट। दोस्तों उसके बाद से नीचे आना है, प्रॉक्सी को नॉट सेट, पोर्ट को भी नॉट सेट, यूजर नेम में दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देना है एट द रेट, यहाँ पे आपको वी आई लिख के यहाँ पे आपको लिख देना है सुपर स्पीड। उसके बाद से दोस्तों नीचे आएंगे, पासवर्ड को नॉट सेट, सर्वर में आपको टाइप करना है W W W dot Google dot com. उसके बाद से दोस्तों नीचे आएंगे, एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी नॉट सेट। दोस्तों M C C and M N C आपके में ऑलरेडी सेट आ रहा होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है पी ए पी और सी एच ए पी। देन आपको यहाँ पर ए पी एन टाइप का जो ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट, देन कॉमा लगा के आपको लिखना है S U P L and comma लगा के आपको एक्स सी ए पी एंड यहाँ पे नेट जो चार ए पी एन टाइप आपको लिख लेना है। ए पी एन प्रोटोकॉल में I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं बियरर में, अगर आपका अनस्पेसिफाइड है तो उसे अनटिक करके यहाँ से आपको सिर्फ एल टी यू को ही सिलेक्ट करना है। उसके बाद से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर एम टाइप का जो ऑप्शन है इसको आपको नॉन पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद से इस एपीएन को सेव कर लेना है। एपीएन सेव करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। तो सिंपल इस पर एक बार क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर आप एक बार क्लिक करेंगे आपके फ़ोन में ये वाला एपीएन एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों एपीएन एक्टिवेट करने के बाद फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके ज़रूर चेक कीजिएगा। तो दोस्तों एक बार मैं आपको स्पीड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ।
सो अब यहाँ पे आप देखेंगे जो मेरी करंट डाउनलोड स्पीड आ रही है चौदह एम बी पी एस। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि जस्ट मैंने ए पी एन सेट किया और यहाँ पे देखेंगे बीस एम बी पी एस तक की दोस्तों डाउनलोड स्पीड आ चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मेरा नेटवर्क भी यहाँ पर फुल नहीं है। तो अगर आपके एरिया में एक अच्छा खासा नेटवर्क आ रहा है तो आपको भी इस ए पी एन से काफ़ी अच्छी खासी स्पीड आ जाएगी। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर दीजिए।